नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों यूट्यूब पर सबसे पहले ऐसी रेलवे लाइनें जिनके बारे में सर्वे तो किए जाते हैं लेकिन उनकी फाइलें सर्वे से आगे नहीं बढ़ती है, इनकी जानकारी देने का सिलसिला पहले हमने शुरू किया था, जिसको बाद में कई चैनलों ने आगे बढ़ाया। वही परंपरा हम कायम रखे हुए हैं। विभिन्न अवसरों पर जानकारी कलेक्ट करके आप सभी के समक्ष प्रस्तुत की जाती है। इसी कड़ी में आज एक और रेलवे लाइन के बारे में जानकारी हम आपके समक्ष दे रहे हैं। इसके बारे में सबसे पहले हमने ही पूर्व में वीडियो यूट्यूब पर डाला था। रेलवे लाइन थी Guna Aron Sironj Ganj Basoda railway line, जो कि भोपाल से गुना के लिए एक छोटा रास्ता तैयार करती, लेकिन यह रेलवे लाइन कम रेट ऑफ रिटर्न होने की वजह से आगे नहीं बढ़ पाई। इस रेलवे लाइन के लिए क्षेत्रवासियों ने काफ़ी संघर्ष किया है और पूर्व में धरना प्रदर्शन आदि भी किए हैं। पोस्ट कार्ड और ईमेल भी रेलवे मंत्रालय को लिखे हैं ताकि रेलवे लाइन स्वीकृत हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। सिरोंज में रेल पथ निर्माण संघर्ष समिति के बैनर तले यह कार्यवाही की गई थी, जिसमें कि संघर्ष यात्रा भी निकाली गई थी, लेकिन इसका कोई प्रभाव रेलवे मंत्रालय पर नहीं पड़ा। लेकिन हाल ही में इस रेलवे लाइन के एक हिस्से को बेरसिया के रास्ते भोपाल तक जोड़ने की मांग ने फिर से जोर पकड़ा है। इसी को देखते हुए परिवहन विभाग ने रेलवे बोर्ड को गुना भोपाल वाया बजरंगगढ़ आरोन सिरोंज महानीम चौराहा बेरसिया नवीन रेल मार्ग का सर्वे करवाकर स्वीकृति प्रदान करने संबंधी पत्र लिखा है। वो उम्मीद की जा रही है कि जल्द ही इसको स्वीकृति प्राप्त हो सकती है। जो पूर्व में सर्वे किया गया था, इसमें 78 किलोमीटर का रेल मार्ग गुना आरोन और सिरोंज तक कॉमन रहेगा। सिरोंज से महानीम चौराहा बेरसिया होते हुए कमल नगर भोपाल के पास में यह रेलवे लाइन लिंक की जा सकती है, जिसकी दूरी सिरोंज के बाद 110 किलोमीटर के आसपास हो जाएगी। कुल मिलाकर 188 किलोमीटर इस नई रेलवे लाइन की दूरी हो सकती है सर्वे के पश्चात। वर्तमान में गुना से भोपाल वाया विदिशा बीना होकर दो सौ सत्तावन किलोमीटर का सफ़र ट्रेनों को करना पड़ता है, जिसमें कि करीब चार घंटे के आसपास समय लगता है। यदि नया रेल मार्ग अस्तित्व में आता है तो करीब 70 किलोमीटर के आसपास सफ़र यात्रियों को कम करना पड़ेगा। साथ ही एक बड़ा क्षेत्र जो फिलहाल में रेलवे लाइन अछूता चल रहा है, उसको भी अतिरिक्त कनेक्टिविटी प्राप्त हो जाएगी। पश्चिम मध्य रेलवे की मीटिंग में सांसद गणों और अधिकारियों के समक्ष सांसद श्री राज बहादुर सिंह ने सागर संसदीय क्षेत्र में रेल सुविधाओं के विस्तार की पुरजोर मांग जुलाई महीने में रखी थी। उन्होंने कहा था कि सागर लोकसभा क्षेत्र की सिरोंज लटेरी विधानसभा में रेल लाइन सुविधाओं की मांग लगभग स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद से ही उठाई जा रही है। नई रेल लाइन सिरोंज लटेरी विधानसभा में बीना जंक्शन से कुरवाई होते हुए आएगी तो सिरोंज लटेरी मधुसूदनगढ़ नगरों से होते हुए ब्यावरा रेलवे लाइन को भी जोड़ा जा सकता है। इसके पूर्व जो सर्वे गंजबासोदा सिरोंज आरोन गुना लाइन का हुआ था, उसमें भी आगे कोई कार्रवाई नहीं हुई, तो उन्होंने अनुरोध किया था कि इस रेलवे लाइन को स्वीकृत किया जाए, क्योंकि इसके बनने के बाद में सागर लोकसभा के तीन क्षेत्र कुरवाई, सिरोंज, लटेरी, शमशाबाद आदि क्षेत्रों के लाखों लोगों को काफ़ी फ़ायदा आने वाले वक्त में मिल सकता है। फिलहाल में इस क्षेत्र के नागरिक प्रतिदिन बसों के माध्यम से सफ़र करते हैं और काफ़ी आर्थिक भार उनके ऊपर पड़ता है। तो ऐसे में यदि यह जो नई रेलवे लाइन की परिकल्पना की गई है, गुना, आरोन, सिरोंज, बजरंगगढ़ और महानीम चौराहा होते हुए बैरसिया से भोपाल को जोड़ने की, यदि इसका सर्वे करके इसको स्वीकृत किया जाता है तो निश्चित तौर पर एक अतिरिक्त रेल मार्ग क्षेत्रवासियों को तो मिलेगा ही, साथ ही रेलवे का भी जो भारी लोड बीना भोपाल रेल मार्ग पर है उसको कुछ हद तक कम किया जा सकता है। अभी फ़िलहाल में जो सर्वे है उसको स्वीकृत करने हेतु रेलवे बोर्ड के पास में भेजा गया है, जल्दी वह सर्वे किया जा सकता है। इसके पश्चात ही आगे की कार्यवाही की जा सकती है। निश्चित तौर पर इससे क्षेत्रवासियों को काफ़ी फ़ायदा आने वाले समय में प्राप्त हो सकता है। इसलिए इस सर्वे को स्वीकृति के पश्चात में इस रेलवे लाइन को आकार लेना क्षेत्रवासियों के हित में होगा और रेलवे को इसके बारे में सकारात्मक रूप से सोचने की ज़रूरत है।
वीडियो पसंद आया तो अपने मित्रों के साथ शेयर करना ना भूलें।
अपनी राय कमेंट के माध्यम से ज़रूर दें। आप सभी का धन्यवाद।